जो इंडिपेंडेंट उमीदवार हैं, पत्चीस जो विधान सबाग सेतर हैं, उन्होंने के कोणा मकावला उनाया हुआ है, मान के चलते हैं कि आपकोदा से ज्यादा उमीदवार इंडिपेंडेंडेंट चुनाव जीशक्ते हैं कहीं न कहीं पार्टियों को बहुमत की जरूरत पड़ती है, अगर सरकार बनानी है तो बहुमत चाहिए, लेकिन हर्याना में ऐसा बहुत बार हो चुका है जब पार्टियां सपस्ट बहुमत के साथ नहीं आई और उन्हें कहीं न कहीं निर्दलिया जो अमीदवार होते हैं उ किस और जा सकते हैं किस और जाएंगे और उनकी भूमी का क्या इस वार सरकार बनाने में हो सकती है और इस पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ है स्टीश महरा जी जो हर्याना की राजनीती के बहुत अच्छे जानकार है आईए उन से चर्चा करते हैं मैरा साथ सब्सक्राइन तो आपका स्वागत है हमारे स्टीश महरा नमस्कार मैरा साथ आपको क्या लगता है कि इस वार जो हर्याना बजान सवाच चुनाव है उसमें जो निर्दलिया है वो किस तरह का रोल अदा कर सकते हैं देखिए आप आज आपने निर्दलियों की बात की है राजनर जी जो चुनाव परचार के दौरान और जितने निर्दलिये चुनाव मैदान में हैं उनकी आज़म कह सकते हैं और इसके इति हैं राज्ड़ के रूप में बागर्टर यह चुनाव लटे हैं और इसके लावत च्रह है आज़ाद अमीद्वार के रूप में जो चुनाव लड़े वह बारती जन्ता पार्टी से यह सारे के सारे लोग विदान सबाग सित्रों में बागी उमिद्वार या तो तिकोने मुकाबले में हैं या फिर भारी हैं दोनों पार्टियों को उमिद्वारों पर 25 एस उमिद्वार है जिन में से मुझे लगता है कि रिकॉर्ड जीत उनकी हो सकती है पिछली बार जो 1982 में सबसे ज्यादा अब तक इस प्रकार से चुनाओ शुरू है हर्याना में 117 विदायक चुनकर आए चुके और कई बार उन्होंने बहुमी का निवाई है सरकार बनाने में चाहिए पिछली जो 2019 की बात करें बार्टियों की 40 शिट्टे आई थे बहूंगों से पांच कम रह गई थी लेकिन सा जो इंडिपेंडेंट्ट जीत कर आई देना तो उनकी उनका मैतपून योगदान रहा था कॉंगर्स पराने में अलांकी बात में उन्होंने जन्नाइक जन्ता पार्टी के दस विदायकों ने साथ दिया साथ दिया साथ दिया सरकार बनी इस प्रकार से कई वार ऐसा हुआ है कि शरकार बनाने में इनका जो जो आजाद विदाय करें जब मैतपूनी योगदान रहा है और इस बार भी मुझे लगता है हलांगे इस बार चुनाओ एक निर्णाओ होगा तो अगर हम 25 तो बाइपोलर चुनाओ है और बाइपोलर चुनाओ में मुझे लगता है आपकी बार किस निर्णाओ का किसी पारटिक हो सकती है जिस प्रकार से आज हवाद सक बैह रही है ज्यादा तर लोग के मुझ से यह आ रहा कि कौंग्रेस की सरकार बनेगी ये तो चुनाओ के तो उनके एक निडाएक मुभलिक भी हो सकती है, अगर कहीं न कहीं बहुमत के नजदीक बारती जन्दा पार्टी अगर कहीं न कहीं पहुंचाती तो बारती जन्दा पार्टी उनको अपनी और लेने की भरपूर कोशिश करेंगे। तो बारती जन्दा पार्टी में थे उनका टिकट चाहते थे लेकिन बारती जन्दा पार्टी ने उनको टिकट नहीं दिया है और उनके मुकाबले में हैं उनके पोत्ते हैं आइनल्डी से अर्जुन चोटला है और कॉंग्रेस पार्टी के सरवमित्र कंबोज हैं जो पत्रकार थे पहले और इसके अलावाज सिस्पाल कंबोज हैं भारती जन्दा पार्टी से तो उसमें कहीं न कहीं है चोजित रनजीत सिंग मुकाबले में हैं अगर जीत पाए तो एक नदिन दिलिया विदायक के लूप में उनका क्या रोल होगा वो ये देखने वाड़ी बात बढ़िया रोल हो जाकर श्रुन ले चोज shouldn को फादा भी हो सकता लेकिन फिलाल चोज रनजीत सिंग और अर्जुन चुटाला में कांटे की तकर है अर्जुन चुटाला फिलाल भारी है लेकिन इंडिपेंड़नेट के रूप में आज हम इंडिपेंडेट हुए जादा जुहाँ और बात करें सो रनजीत सिंग कई दांगी के बात करते हैं जो अपनी पार्टी है उनकी पार्लाज तो अपनी उमिद्वार है अपनी पार्टी से ही और जो एक बात कर से कटे हम आजाद वुद्वार की अजाद वीद्वार के रूप में राधा अहलावत टुनाव लड़ाही जो समसेर खरकडा की धर्म पत्नी है तो राधा लावत तिकोने मुकावले में कहीं अच्छी गैंडेट है और राधा लावत जीतना ना जीतना तो यह तो मत्दान के बात पता चल जाए लेकिन अजाद मेदवार के रूप में कहीं तिकोनों का मुकावला बनाए हुए तो उसमें तो बात करते हैं गन्नोर की गन्नोर में जो आजाद उमिद्वार की रूप में चुनाव लड़ रहे हैं देविंदर काद्यान है देविंदर काद्यान का एक गन्नोर में नाम है समाज सेवी है वो और उनका समाज सेवा के काम में मैतपूल योगदान है चाहे कई तरह का करते रहें और लोगों पैचाना भी उनको जो काम किया है काम को पैचानते भी माँ की लो कर हबाम के पक्ष में लग रहे हैँ सबसे भारी मुझे लगता है औजाद उमिद्वार जो पांच जो भारी में द्वार होंगे नौव देवेंदर का ट्यानी तो वहाँ पर कुल्दीब सर्मा चुनाव लुट रहे हैं स्पीकर रहें पहले कॉंघ्रेस के सरकार में कुल्दीब सर्मा कॉंघ्रेस से हैं और देवेंदर को सीक और प्रामर्म्र समूद आए कि वोट डिवाइंड वरत adjust का तो यह आजाद विद्वार है देवेंदर काद्यान अब शावित्री जिन्दर की बात करते हैं शार विद्यान सबाग चेत्र है जी शावत्री जिन्दर एक बड़ा नाम है बिल्कुल और देश की सबसे अमीर मैला है कॉंग्रेस के वहां पर राम निवास राड़ा जो सैनी ब्रादरी से तालुक रखते हैं और बात्य जिन्दाबाटी के डॉक्टर कमल गुपता है तो शावत्री जिन्दल के पक्स में बहुत ही एक पहलू है कि अधिक इंड़स्ट्री स्थे वो और उनकी बड़ी इंड़स्ट्री इंसार में 15,000 रपोट 15,000 से बीज्यादा परिवार उनकी इंड़स्ट्री से जुड़े होए हैं जी जी वो कहिंगे सावत्री जिन्दल को मजबूत का इंड़ेट करूप में एक पैचान देते हैं कई बार हमने इस पर डिसकस की है तो सावत्री जिन्दल मुझे लगता है कि अजाद उमध्वारा में सबसे बारी मतौप मजबूत उमध्वार जी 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 तो इसी तरह से लाडवा की भी बात करते हैं लाडवा में जहां मुक्यमंतरी का चुनावक से तरह हैं जी ल लाडवा में संदीब करग ने तिकोना मुकाबला बनाया हुआ है जीतना ना जीतना वो तो मत करना के बाद पता सब जाएगा लेकिन संदीब करग अजाद उमिद्वार के लूप में बहुत अच्छे उमिद्वार महां पर हैं जिस सीट से मुक्यमंतरी दायप सिंशनी तिकोनी मुकाबला है महापे लाडवा में बना हुआ है असंद की बात करते हैं असंद में सम्षेर सिंगोगी हैं कॉंगरेस पार्टी को में द्वार हैं जो निवारत्मार अभी गिदायक भी रहे हैं और सिक समुदाई से बाते हैं दूसरे योगेंदर राना है बार्तिय जिद्धापाटी से वह राजपूत्व समुदाई से आते हैं और जो महापे जिले-राम शर्मा वह भी बागय मिद्वार हैं इसे इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ रहे हैं जिले-राम-शर्मा के साथ जो प्रामन समुदाई के बोट है ना वह बहुत उनका साथ दे रहे में कुछ भी हो सकता वहां पर जिले राम शर्मा की बहुत अच्छी तक्कर में इंडिपंडेंट जी जी तो पिर्थला की बात करते हैं पिर्थला में हैं नैनपाल रावत हैं जी निर्दलियों विद्वार हैं उसके इलावा जो पार्ति जंता-पार्टी की टेक्चन शर्मा हैं और कॉंग्रेस के हैं रगवीर तेवतिया हैं तो आप नैनपाल रावत ने एक अच्छी श्तति बनाई होई है और तिकुणा मुकाबला बनाया हुआ है जी तो बात की बात है यह तो इक विशनेशन की बात हम लोग कर रहें कि यह जो अच्छी सीटे हैं यहां पे एक दी तिकुणिया मुकाबल जो अज्याद उम्हें है वो तक्कर भी दे रहे हैं और बाजी मार सकते हैं जी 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 आप गुरुगराम की बात करते हैं गुरुगराम में मौहित करोवर हैं बात कि चाहा पाःब के उम्हाउदवार हैं ग्योड़े जो चुप्स्राओ लड़ तो उनका अपना स्थान रखते हैं और उन्होंने इस मुकाबले को तिकोना मुकाबला बना बना दिए और उस गुर्गाओं के सीट के हम बात करते हैं जादा पंजाबी और कहिंद वैसे समुधाए कि भी वोट अच्छे हैं अगर वैसे समुधा आए कि वोट ज्यादा लेने में वह कामियाब रहते तो ब्सजी लगता है दोनों की दोनों की वह कहीं कहीं का मिगार चकते हैं बार बरोध़ाइं, बरुद्धा में बार्थीशंता पार्टी के परतीप सांगवान हैं सनरवाइबं हैं, उनके रवावल के कापूर नरवाल के मकापूर नरवावाल के कपूर नरवाल के हौँया है, मुझान के समर्थन में भी म्यिद्ध के हैं, में और यह तिकोना मुकावला कुछ भी हो सकता है रिवारी की हम बात करते हैं रिवारी में प्रसांत सन्नी है के नाम से हैं कि इंडिपेंडेंट उमिद्वार हैं जी वह बहुत अच्छा मुकावला वह दे रहे हैं और वहां पे चरंजीव राव हैं कप्टर नजय यादव क बेटे हैं पहले भी एक बार विधायक रहे हैं और दूसरी और लक्षमन यादव जो भारतिय जंदा पार्टी दियए रिवारी में से बिदाएक उते थे थे वह अभी उनको रिवारी में उतारा गया बारतिय जंदा-पार्टी नहीं प्रसांत सन्नी है उन्होंने मुकाव वाई केंड़ेट फिलाल पटें लेकिन परसांथ चन्य उक्राम कम नहीं कह सकते हैं यह मकाबले में कहीं कहीं आगे खड़े हैं और राजेंदर जून को कॉंग्रेस ने टिकट दिया है और भार्चेजंदा पार्टी ने स्कॉसी को टिकट दिया तो वहां पर राजेंदर उन्हें पहले भी काम किया है अपने जो बादूकट छेते रहें तो उनका कहीं कहीं काम अगर काम आया तो जीत की जिताओं भी हो सकते हैं और जिताओं नहीं होते हो लेकिन दूसरों के दुन्हों को टक्कर जुरू दे रहे हैं कहीं न कहीं ऐसा होता मुझे लगता कि ये जो लोग होते हैं तो जिन लोगों ने पांच साल पिछले अपना धातल पे काम किया होता है अपना जन्मत बनाया होता है तो कहीं न कहीं इनके साथ लोग जुड़े होते हैं और ये इनकी जीत की उमीद बहुत ज्यादा बन जाती ह अब बात करते हैं कलायथ की कोंगरेस पार्टी कeven दॉार है और दूसरी और सब बागी ओकर चुनाव बदा में इंडिपेंडेट के रूप में उतना पड़ा वह उनका चुनाव अच्छा है बहुत अच्छा है और कईों से बारी है वो और अगर चुनाओ पाँस अक्टवर तक उनका कोई चीटाओ मेस्सेज रह तो मुझे लगता है बारी के अडिये टो सकती है समीकरन बदल सकते हैं अब अमला केंट की बात करते हैं अमला केंट में अमला केंट की नो पाधres छित्रा सरवारा लांके कोंक्रेस पार्टी चुनावधान से से और लिए इंडिबेटेंट आप ये विज्ट by चुनाओं शर्वार नेल पेंने रहे गल मा 계кимलेख लिए लाकुत लेकुए इंसे ग्मभी दीयुए er कोई भी दौर बाजी मार सकता है और अलांकि अब यह जो रिपोर्ट रही है चीटरा सरवारा समय बारी बाजी मार सकती है दूसरी और बात करते हैं पाणीपत्थ सहर की पाणीपत्थ सहर में रोहिता रेवडी जो पहले विजेपी को इधाएक ती बाद में कॉंग्रेस में और उनके मुकाबले में प्रमोध वीज हैं और विरेंदर कुमार शाह हैं प्रमोध भार्थी जंदा पार्टी से हैं और विरेंदर कुमार शाह हैं वो कॉंगर्स पार्टी से हैं तो रोईता रेवडी जैसे पहले विदायक रही हैं उनके काम को लोग जानते भी है रोईता रेवडी का नाम है उस पाहिप्रत चेतर में तो कम भारी नहीं प्राणिक लिडर के साथ वही बात आगी कि के ने कहीं उनका एक कैडर जुड़ा होता है मिलेगा और वह तिकोड़ा मुकावल अपनाई हुए तो बात करते हैं तिगाओं की तिगाओं में ललित ना करें पार्टी के टिकट के दावेदार ते उसको टिकट नहीं मिला वह इंडिपेंडेट चुनाव लड़ रहे हैं उदर भार्टी जनता पार्टी के राजेस ना पार्टी के रोहित ना करें तो तिनों का तिकोड़ा जबर्दस मुकावला बना हुआ है और कहीं कहीं ललित ना कर को कम नियांका जा सकता उनको और मद्दगर्णा के बाद एक चुकाने वाड़े नितिजिए वो दे सकते हैं कि मजबूत टक्र में नजर आते हैं मजबूत पर इंडिपेंडर चुनाओ जीते रहें पूंडरी विधान सभाइच चित्रेश ऐसा है जहां पर ज्यादा तर एक आत बार को छोड़कर सारे के हर बार ना जाद उमिद्वार चुनाओ जिते इस बार सबीर भाना है सबीर भाना चुनाओ लड़ रहे हैं और जो बार्टी पर्टी से चुनाओ लड़ रहे हैं सुल्तान सिंह जडोला पहले भी विदाय करें रहे हैं बात में जो नों ने सबीर वाना काइंड काई तिकोड़ा मुकाबले में टकर देरें दोनों विद्वारों को जीतार का तो पांस आठ आठ अक्तूबर को मत करना की बाद पता से काई चुनाओ से पहली वारी जो रात होते हैं उस रात को काफी बदलायों के आसार होते हैं और डिखने वाली बात है कि किस के पक्सभा में बदलायोंगा और किसके व्रौद में बदलायोंगा नो जोड़ तोड़ और सबकुस तो आजितिक पार्टियां करती हैं जीतने के लिए और होते रहेंगे ये अब बात करते हैं गुला चीका की जो केंखल जले की जो विदान सबा गुला चीका है वो आरक्षित है और इसमें नरेश धंडे हैं इनके पिता जी पहले मले रहे हैं नर नोने भी कहीं जो जांडे हैं नोने भी कहीं के टिकोना मकावला बढाया हुआ है तेंशन बढ़ाय हुई या दूसरी पार्टियों अलांके जो जो आरक्षित चीट है उन पर ज्यादातर जो भारी केंडियेट हैं वो कोंग्रेस के कह अमिदवार बारी हैं लेकिन इनोंने का अभी अन के मॉकाबले में कॉंग्रिस पार्टी की मनिशा सांघवान मनिशा सांगवान और सुनील सांगवान में जवज़ा टक्र हैं दोनों सांगवान समधाय उसे हैं गौतर से हैं जो तीसरे कैंडियेट है अजीत होगाट फोगाट खाब का भी महां बैतवपून रोल होता है और फोगाट खाब अगर उनको पुरा समर्थन अपना देती तो कैडियेट कहीं इन से 19 नहीं पड़ेंगे इन कहीं नजदीक मुकावले में कड़े हैं अजीत फोगाट इसके बाद हम बात करते बाड़ला गी बाड़ला में सोंबीर जो अजाद उमिद्वार के रूप में चुनाव लट रहे हैं उसके साथ साथ उमेद पातुवास है जो C जो ऑलकी जलता ही घंद गावार करें सोंबीर सांगवार में जो कंगरेश पार्टी कांध प्रक्रक्प उन अश्यस परचुना बाल्ष है तो नहीं ऑबी तिनों कोना मुकावला का बना हुआ है इस संधी मर गास सब्सक्यां मिद्यमिंद्वां व्कावल हम खड़े हैं अजाद उमिद्वार की रूख में और विंद सर्मा है बारती जन्ता पार्टी के अंडियेट है पहले रौतक से वह इंसाद रहे हैं अभी चुनाओं में वह दिपेंदर उड़ा से आर गए थे रौतक से और जगवीर मलिक हैं दूसरे को जो कॉंग्रेस की उमिद्वार हैं उनके अलावा एक हरस चिखा रहा है उनके आपको समाजिक समाज सेवा के उनका नाम बताते हैं उन्होंने भी तिकोना मकावला बनाया हुआ हर जित की बात हम अभी नहीं कर पाएंगे निकी बारे में लेकिन घित पावला अने में बात करते हैं ऊचाना कला में जो कंते पार्टी ऑमिद्वार हैं वो ब्रजिंद्र संह चोधर बिरंदर के वहाधार्य है Health वे उनके जो बेटे विरजेंदर सिंग चुनाव लट रहे हैं वो भी बार्टिजंदर पार्टी में सांसद थे और उन्हें संसद से रिजाइन करके कंग्रिस पार्टी में पार्टी ने उनको उमिद्वार बनाया जी बिल्कुर दूसरी और जो देवेंदर अत्री को ये विद्वार की बात करते है तो विरंदर जोगडियां बीक Sorry. में बात कि आप तो अब बादली की बात करते हैं बादली में अजीत गुलिया एक इंडिपेंडेंट चुनाव लट रहे हैं अजीत गुलिया भी बागी दो रहे हैं और वहाँ पर भारतिय जंदा पार्टी जंदा पार्टी के अरियाना की जाड़ समुदा आई साहिब नेता उनको बादिय जंदा पार्टी में माना जाता है तो बादियत पार्टी से हैं और जो कुलीप वथ से हो कंग्रिस पार्टी के उमिद्वार तो तीनों में वह कहिन गया जीत कुलिया ने भी प्नाटा हुआ हुआ आठ तारीख को पता से लबाएगा क्या होगा लेकिन टिकोना मुकावला में कहीं उनको्त नहीं आखा जा सकता चिर्षा के बात करते हैं और वे वह कांटे के टक करने कोई भी जी सकता अभी कुछ का नहीं जा सकता अधक्तुबर के बाद ही पता से लपाएगा इस प्रकार से हम एक हमने जो यह अंकलन किया है और धरातल पर पतरकार काम कर रहे हैं उन्हें बात चीत की है और दूसरे जो सोर्सी जमारे हैं उन्हें जीत करा है मले बने थे उनका रिकार्ड आपकी बार, इस जो 24 की विदानस्बाच और याना विदानस्बाच वह 16 का रिकार्ड अब की बार, अब की बार, उमिद्वार रिकार तोड़ जकते हैं सोला से भी ज्यादा मान के चलते हैं ज्यादा उमिद्वार इंडिपेंडेंट चुनाव जीच सकते हैं मुझे लगता है कहीं इस बार रहना तो किसी न किसी पार्टी को सपस्ट बहुमत मिलने वाला है और कांग्रेस के पक्स में ज्यादा आवाज आ रही है लोगों के मुख सबस्ट बहुमत की पास नहीं पहुँचते है तो उसमें भारत्य संथा पार्टी अगर कहीं के 30 से उपर जाज़ास की नजरें अभी से उन्होंने अपने तार मिलाने नेतुलिया विदायक जीट के आ सकते हैं होना तारमिलाने सुरू करती हैं वो ज्यादातर विदाय के इंडियों पार्टियों पार्टियों की बात करें कांग्रिस या भारती जनता पार्टियों पार्टियों की बात करें कांग्रिस या भारती जनता पार्टियों की बात करें कांग्रिस या भारती जनता पार्टियों को पस्ट बहुमत नहीं मिलता है तो जो निर्दलिया बिधायक है जीत कर निर्दलिया बिधान सवा में जाएंगी वो एक एहम रोल अदा कर सकते हैं मैरा सब आप हमारे स्टूडियो में आए आपका बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद नमस्कार